हेलो दोस्तों, तो देखिए आज के इस वीडियो में हम class 10th का जो आपका सांख्यिकी चैप्टर है उस चैप्टर के जितने भी फॉर्मूले हैं उन सारे फॉर्मूलों को इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो देखिए सांख्यिकी कक्षा 10, तो इसमें जितने भी फॉर्मूले सब फॉर्मूलों को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं माध्य। तो माध्य को इंग्लिश में कहते हैं मीन। तो माध्य को निकालने के आपके यहाँ पे दो टाइप हैं। सबसे पहले आपका आता है ए में कि अवर्गीकृत आंकड़े। जब आपको अवर्गीकृत आंकड़े दिए गए होंगे तब माध्य का formula क्या है। तब आपका formula है माध्य बराबर, तो आप माध्य को ऐसे लिख सकते हैं एक्स बार, एक्स के ऊपर एक लाइन बनाएंगे, इसको बोलेंगे एक्स बार बराबर प्रेक्षणों का योग बटे प्रेक्षणों की संख्या, या फिर आप इसे कह सकते हैं कि आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या। तो देखिए मैं यहाँ एक एग्जांपल लेके आपको बताते, बता देता हूँ कि किस तरीके से आपको सॉल्व करना है। जैसे हमारे पास में दिए हैं आपके ये प्रेक्षण है कुछ 2, 3, 6, 4 और 5। इसका हमें क्या निकालना है, माध्य निकालना है। तो formula क्या आपका एक्स बार बराबर, एक्स बार बराबर तो क्या आपका प्रेक्षणों का योग, यानी कि इन सबको आप जोड़िए। तो जोड़िए 5 और 4 कितने हो गए 9, और 9 6 15, 15 और 3 आपके कितने हो गए 18 और 2 20। ऊपर आपको योग करना है इनका, और नीचे आपको क्या लिखना है कि कितनी संख्या है जी, 1 2 3 4 5, तो यहाँ 5 लिखेंगे। अब आप इसे सॉल्व करेंगे तो पाँच कम पाँच, पाँच चौके बीस, यानी इसका जो माध्य है अब कितना आया, 4 आ गया। तो जब आपको अवर्गीकृत आंकड़े दिए हुए तो आपको इस फॉर्मूले का यूज करना है। अब हम चलते हैं इसके टाइप बी पर, यानी इसका टाइप बी क्या है। तो देखिए जब आपको आंकड़े वर्गीकृत दिए गए हों, कैसे वर्गीकृत, यानी एक बॉक्स में दिए गए होंगे, वो आपको अलग अलग वर्ग में दिए गए होंगे। तो क्या वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य कैसे निकालना है, तो वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य निकालने के लिए कुछ विधि हैं। तो, तो आपकी कितनी विधि हैं उनको देखते हैं। तो सबसे पहले आती है आपकी क्या, प्रत्यक्ष विधि, एक कल्पित माध्य और एक और होती है पग विचलन, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए आपका सबसे पहला आपका क्या है, प्रत्यक्ष, इसको हम बोलेंगे डायरेक्ट मेथड। तो क्या होता है, माध्य यानी एक्स बार बराबर आपका sigma F X, sigma F X बट्टे सिग्मा एफ, ये आपको formula यहाँ पे यूज करना है। और जब हम एक्सरसाइज यानी इस चैप्टर को सॉल्व करेंगे तो आपको क्वेश्चन करके दिखाएंगे। आज इस वीडियो में केवल फॉर्मूलों को डिस्कस किया गया है। तो देखिए आपका सिग्मा एफ क्या है, सिग्मा एफ आपका होता है बारंबारताओं का योग, सिग्मा एफ को हम बोलेंगे बारंबारताओं का योग। तो देखिए डायरेक्ट मेथड है। अब सेकंड आपका क्या है, जिसको बोलते हैं कल्पित माध्य। देखिए जब आपके एग्जाम में जब इस तरीके का क्वेश्चन आएगा, अगर आपसे वो कहता है कि आपको आ, किसी मेथड से करिए, जैसे प्रत्यक्ष से करिए या कल्पित से करिए, तो आपको वही मेथड यूज करना है। लेकिन अगर उसमें कहा गया है कि आपको केवल माध्य निकालना है तो आप इसमें से किसी का भी यूज कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे और आप जैसे अच्छी तरीके से जानते हो।
तो देखिए सेकंड क्या आपका कल्पित माध्य। तो कल्पित माध्य क्या होता है आपका, देखिए तो माध्य यानी एक्स बार बराबर इसको बोलेंगे A plus sigma F I into sigma D I बट्टे में क्या आपका सिग्मा एफ आई, ये आपका क्या हो गया, formula हो गया। अब देखिए यहाँ कुछ डिस्कस करते हैं क्या क्या है ये। जहाँ ए हमारा यानी ए क्या आपका कल्पित माध्य बोलेंगे, ए क्या है आपका कल्पित माध्य है, और डी, तो डी आपको कैसे निकालना है, एक्स आई माइनस ए। आपका जो एक्स आई होगा, आपका जो एक्स आई होगा उसमें से आपको क्या करना है, ए को घटाते जाना है, तो आपका क्या निकल के आएगा यहाँ पे, डी निकल के आएगा। सो नेक्स्ट formula देखिए कौन सा आपका, नेक्स्ट आपका पग विचलन विधि। पग विचलन विधि, तो इस विधि में देखिए क्या है formula क्या है इसका कि एक्स बार बराबर, यानी कि माध्य को इसे दिखाएंगे एक्स बार बराबर A plus sigma F I into U I. अब देखिए यहाँ डी आई था, अब आपका यहाँ आ गया U I, sigma F I into U I बटे में क्या आपका sigma F I into H. अब हम बात करेंगे इसमें जो जो चीज़ें आई हैं वो उनको हम क्या कहेंगे। तो देखिए जहाँ पर हमारा ए बराबर क्या होगा, कल्पित माध्य होगा, और यू आई, अगर आप यू आई निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, यू आई बराबर आपको निकालना है कि एक्स आई माइनस ए, यानी एक्स आई में से आपको ए माइनस करना है और एच से उसको डिवाइड करना है, तो आपका क्या निकल के आएगा, यू आई निकल आएगा। और एच क्या होता है आपका, वर्ग अंतराल की आपकी ये लंबाई होती है, एच है वर्ग, वर्ग अंतराल की लंबाई। तो देखिए यानी कि माध्य के जितने भी फॉर्मूले से फॉर्मूले थे यहाँ पर हम हमने उनको डिस्कस किया है। नेक्स्ट चलते हैं आगे। तो देखिए अब हम बात करेंगे माध्यिका, कि माध्यिका को कैसे निकालना है। तो माध्यिका या माध्यक जिसे हम मीडियन बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पे भी दो टाइप के तर, दो तरीके के हैं कि अवर्गीकृत आंकड़े आपको दिए गए हों तब आपको क्या formula यूज करना है, और दूसरा क्या होता है आपका वर्गीकृत आंकड़े दिए हो तब क्या यूज करना है। तो हम बात करेंगे अवर्गीकृत आंकड़े दिए गए हों। जैसे हमें आंकड़े दिए गए X one, X two, X three, X four, dot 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 X N, यानी कि आगे तक भी नंबर दिए गए हैं। तो इसमें इसमें यानी अवर्गीकृत में पहले आता है आपका एन बराबर विषम, यानी कि जो नंबर हैं ये वाले क्या हैं, ये विषम हो। जैसे एक दो तीन चार, अगर मान लीजिए हम इसे पाँच मानते हैं, जैसे एक दो तीन चार ये पाँच हैं, तो पाँच आपका क्या है, विषम है। जब भी विषम संख्याएं बैठेंगी इनको काउंट करेंगे हम ऐसे तो विषम होगा। तो आपको क्या लगाना है इसके लिए कि माध्यक बराबर एन प्लस वन बट्टे दो वे परीक्षण का मान। इस तरीके से हमें ये formula लगाना है। और देखिए जब हम क्वेश्चन को करेंगे तब उस वीडियो में हम आपको इनका यूज करना बताएंगे। तो आज इस वीडियो में केवल हम फॉर्मूलों को डिस्कस कर रहे हैं।
तो एन प्लस वन बट्टे दो इस फॉर्मूले का हम यूज करेंगे। और एक और बात, आपको Madhika निकालने के लिए क्या करना होता है कि जो भी आंकड़े दिए गए होते हैं सबसे पहले उन्हें आपको या तो आरोही क्रम में लिखिए उन्हें या फिर अवरोही क्रम में, तब आपको ये formula यूज करना है। और नेक्स्ट आपका क्या है देखिए, यदि आपका एन विषम हो, यानी कि ये आपके जो आंकड़े हैं वो कैसे हो आपके सम हो, विषम का ये हो गया, ये आपका क्या है सम हो, काउंट करने पर सम आए, जैसे कि छः सात छः आए आठ आए, जैसे एक दो तीन चार पाँच और एक और दिया होता तो छः हो जाते, यानी कि सम हो जाता। तब हमें क्या लगाना है कि एन बट्टे दो वे और एन प्लस वन बट्टे दो वे प्रेक्षणों के मानों का यहाँ पे आपको लिखना माध्य, माध्य आपको ये formula यूज करना है। तो फिर आगे देखिए, आगे आपका आता है बी टाइप, इसका बी है कि वर्गीकृत आंकड़े, जब आपको आंकड़े वर्गीकृत दिए गए हों तब आपको Madhika कैसे निकालनी है। तो यहाँ हमें formula यूज करना है। देखिए ऊपर जो हमने अभी बताया था वो आपका एक नंबर में क्वेश्चन आएगा और ये आपका क्या है लॉन्ग में आएगा ये वाला क्वेश्चन। तो देखिए माध्यक बराबर एल प्लस एन बट्टे दो माइनस सी एफ बट्टे में एफ इंटू एच, ये formula आपको यूज करना है जब आपको वर्गीकृत आंकड़े दिए गए हों। अब हम बात कर लेते हैं कि इसमें एल क्या है, सी एफ क्या है या एफ क्या है। तो आपका एल, एल क्या होता है आपका माध्यक वर्ग की निम्न सीमा, यानी कि आपको जो वर्ग दिया गया होगा उसमें आपको जो माध्यक वर्ग होगा उसकी निम्न सीमा को हम एल से डिनोट करेंगे। एन यानी जो कैपिटल एन क्या है कि प्रेक्षणों की संख्या या बारंबारताओं का योग, यानी कितने प्रेक्षण हैं उनकी जो बारंबारताओं का योग है उसे कैपिटल एन बोलेंगे। फिर क्या आपका सी एफ, सी एफ क्या होगा माध्यक वर्ग से ठीक पहले आपका जो वर्ग होगा माध्यक वर्ग, उससे ठीक पहले वाले वर्ग की जो संचयी बारंबारता होगी वो आपकी क्या कहलाएगी, सी एफ कहलाएगी। अब एफ क्या होगा, तो एफ बराबर होगा माध्यक वर्ग की बारंबारता, यानी कि जिस वर्ग की हम माध्यक माध्यक निकाल रहे हैं उस वर्ग की बारंबारता किसे दिखानी है, एफ से। फिर तो आपका एच, एच क्या होता है वर्ग की माप, यानी वर्ग अंतराल की जो लंबाई या वर्ग की माप क्या कहलाएगी, एच कहलाएगी। तो देखिए ये formula हमारे किसके हो गए, Madhika या माध्यक के। अब हम आगे चलते हैं बहुलक की तरफ। तो देखिए अब हम बात करने वाले हैं बहुलक, जिसे हम क्या कहते हैं मोड इंग्लिश में। तो इसमें भी आपके दो टाइप से निकालने हैं इनको भी, यानी एक बार आपको अवर्गीकृत आंकड़ों को सीखना है और दूसरा क्या होता है आपका वर्गीकृत आंकड़ों को भी सीखना है। सो बहुलक, देखिए बहुलक क्या होता है कि प्रेक्षणों का वह मान, यानी कि जो भी आपको आंकड़े दिए गए होंगे प्रेक्षणों का वह मान जो सबसे अधिक बार आया है, जो सबसे अधिक बार आता है आपका बहुलक कहलाएगा। जैसे ये कुछ प्रेक्षण है तीन दो दो तीन एक तीन चार तीन, यानी कि तीन। अब आपको इसमें ये देखना है कि कौन सा अंक सबसे अधिक बार आया है वही इसका बहुलक होगा। तो देखिए ये तीन आपको सबसे अधिक बार दिख रहा है, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि तीन इसमें अधिक बार आया तो इसका जो बहुलक होगा क्या होगा, इसका जो आंसर होगा आपका कितना होगा, तीन हो जाएगा। तो एक नंबर में इस तरीके का क्वेश्चन आएगा। और आपका लेंथी क्वेश्चन जो भी आएगा बहुलक से वो आपका क्या होगा, वर्गीकृत आंकड़ों का आएगा। तो देखिए जब भी वर्गीकृत आंकड़े आपको दिए गए होंगे तो क्या formula है इसके लिए, बहुलक के लिए, बहुलक बराबर एल प्लस ब्रैकेट में F one minus F naught बटे two F one minus F naught minus F two bracket into H. ये formula आपको यूज करना है जब आपको वर्गीकृत आंकड़े दिए गए होंगे। अब हम बात कर लेते हैं इसके जो किरदार हैं, यानी कि एफ वन क्या है, एल क्या है, एफ टू क्या है, उसके बारे में। एल, तो एल क्या होगा आपका, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा, जो आपका जिस यानी कि बहुलक वर्ग है उसकी जो निम्न सीमा होगी, जैसे कि दस से बीस, बीस से तीस, उसे हम वर्ग सीमा बोलते हैं, तो उसको क्या बोलेंगे, एल। अब एफ वन की बात करें तो बहुलक वर्ग की बारंबारता, बहुलक वर्ग होगा उसकी जो बारंबारता होगी उसे हम एफ वन से डिनोट करेंगे। एफ नॉट क्या आपका, बहुलक वर्ग से ठीक पहले, यानी कि जो बहुलक वर्ग होगा उससे ठीक पहले वाले वर्ग की जो बारंबारता है उसको हम एफ नॉट से डिनोट करेंगे। फिर क्या आपका एफ टू, तो एफ टू क्या है, बहुलक वर्ग के ठीक बाद वाली, यहाँ तो क्या है ठीक पहले वाली, और एफ टू को बोलना है आपको बहुलक वर्ग के ठीक बाद में आने वाली बारंबारता क्या होगी, एफ टू से डिनोट करेंगे। और फिर क्या आपका एच, एच क्या होता है, वर्ग अंतराल की माप, जो वर्ग अंतराल की जो माप होगी वो आपकी क्या होगी, एच से उसे डिनोट करेंगे। तो देखिए आज की इस वीडियो में सांख्यिकी से रिलेटेड जितने भी फॉर्मूले हैं उन सभी को मैंने डिस्कस किया है, और नेक्स्ट जो आने वाला वीडियो होगा उस वीडियो में हम इन फॉर्मूले से रिलेटेड जो भी सवाल होंगे सब सवालों को हम यहाँ सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.